Innisfree यहाँ पर एक जगह का नाम है जहाँ पर येट्स ने अपना बचपन काफ़ी सारा समय गुजारा था, टीनेज के दिनों को भी गुजारा था। वहाँ पर येट्स अब वापस जाना चाहते हैं। ये एक म्यूज़िकल टाइप की पोएम है जिसको बोला जाता है लिरिक, हम बोलते हैं लिरिक। और इस पोएम में पोएट पीस की तलाश कर रहा है, शांति की तलाश कर रहा है। इस पोएम में आप देख लो बारह लाइनें हैं और तीन स्टेंजाज हैं और हर एक स्टेंजा की लाइनें चार चार हैं। जिस स्टेंजा की चार लाइनें होती है, मैंने आपको बताया उसको क्या बोलते हैं, उस स्टेंजा को बोलते हैं क्वाट्रेन। तो इस पोएम में चार चार लाइनों के तीन स्टेंजाज हैं, तो इसको हम बोलेंगे तीन क्वाट्रेन्स की पोएम है ये। तो शुरू करते हैं। इस पोएम की शुरुआती लाइन में पोएट बोलते हैं I will arise, मैं उठूँगा, and go now and go to Innisfree, और Innisfree चला जाऊँगा। Innisfree एक जगह का नाम है, वहाँ पर चले जाएँगे। And a small cabin build there, और वहाँ पर एक छोटा सा कैबिन, एक रूम टाइप का बनाऊँगा। Of clay and wattles made, जो कि क्ले यानी कि चिकनी मिट्टी का और वाटल्स, वाटल्स यहाँ पर दोस्तों कुछ इस टाइप के होते हैं लकड़ी के, तो उनसे ये अपना कैबिन बनाएँगे, एक रूम सा बनाएँगे उस आइलैंड पर जाने के बाद में। Nine bean rows will I have there, और वहाँ पर ये नाइन बीन की रोज़ भी लगाएँगे कुछ इस टाइप की। A hive for the honey bee, यहाँ पर दोस्तों हाइव का मतलब होता है मधुमक्खी का छत्ता, तो ये मधुमक्खी का छत्ता भी वहाँ पर लगाएँगे क्योंकि ये वहाँ पर मधुमक्खी की बर्ड्स की आवाज़ सुनना चाहते हैं। And live alone in the bee loud glade, इस लाइन का मतलब यह है कि वहाँ पर मैं अकेला रहूँगा, मधुमक्खियों की आवाज़ सुनूँगा। यहाँ पर दोस्तों ग्लेड का मतलब है एक खुली सी जगह जंगल में, पेड़ों के बीच में एक खुली सी जगह, तो वहाँ रहूँगा, मधुमक्खियों की आवाज़ सुनूँगा, ये चीज़ मुझे खुशी देगी। और आगे वाली लाइन में वो बोल भी रहे हैं and I shall have some peace there, कि वहाँ जाकर मुझे कुछ हद तक शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा। For peace comes dropping slow, और स्लोली स्लोली मतलब कि बहुत ही धीरे धीरे वो सुकून मुझे मिलेगा, मेरे पास आएगा। जैसे dropping from the veils of the morning, veils का मतलब दोस्तों यहाँ पर होता है कोई कपड़ा टाइप का, मतलब कि ओढ़नी टाइप की। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि सुबह के समय आसमान में जैसे वेल यानी कि पर्दे की तरह ओस की, ओस जो पर्दे की तरह फैल जाती है और धीरे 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 वो साफ होती है, ओस की बूंदें जैसे ड्रॉप करती है उसके बाद में, वैसे ही धीरे धीरे सुकून मुझे मिलेगा। ठीक है। To where the cricket sings, इसका मतलब यह है क्रिकेट की जो, क्रिकेट जो एक टाइप का इंसेक्ट होता है, वहाँ वो अपना म्यूज़िक बजाता है।
एक टाइप का इंसेक्ट होता है कुछ इस टाइप का। और फिर आगे बोलते हैं Their midnights all a glimmer इस लाइन का मतलब यह है ग्लिमर का मतलब यहाँ पर होता है टिमटिमाना या चमकना। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि वो रात में तारों को चमकते, चाँद तारों को चमकते हुए देखना चाहते हैं, टिमटिमाते हुए देखना चाहते हैं। And noon's a purple glow इसका मतलब ये है कि वो रात को तो तारों, चाँद तारों को चमकते हुए देखना ही चाहते हैं और दोपहर के टाइम पर वो पर्पल चमक को भी देखना चाहते हैं। And evening full of the linnet's wings इस लाइन का मतलब यह है और शाम के टाइम पर वो उड़ते हुए लिनेट के बर्ड्स के पंखों को देखना चाहते हैं। लिनेट दोस्तों इस टाइप का कुछ बर्ड होता है, उसके पंखों को देखना चाहते हैं। I will arise and go now अब मैं उठूँगा और चला जाऊँगा for always night and day इसी के बारे में मैं दिन और रात सोचता रहता हूँ। I hear lake water lapping with low sounds by the shore दोस्तों, इस लाइन का मतलब बाद में बताऊँगा मैं, आगे वाली लाइन का मतलब बताता हूँ। While I stand on the roadway इस लाइन का मतलब ये है दोस्तों, यहाँ पर पोएट बोल रहे हैं कि जब भी मैं सड़क पर खड़ा रहता हूँ रोडवे पर खड़ा रहता हूँ, इस इस शहर के, या फिर फुटपाथ पर, यहाँ पर पेवमेंट्स का मतलब है फुटपाथ तो फुटपाथ पर भी खड़ा रहता हूँ या फिर सड़क पर खड़ा रहता हूँ रोडवे पर, जब भी तो मुझे गिरते हुए पानी की आवाज़ सुनाई देती है किनारे के पास में। I hear it in the deep heart's core इस लाइन का मतलब ये है कि मेरे दिल के किसी कोने में मैं इस आवाज़ को सुन सकता हूँ।